जी हां, अरविंद केजरीवाल की निगाहें आज कोर्ट की तरफ से हैं। आपको बता दें कि आज केजरीवाल ने शुगर की जांच के लिए रेगुलर डॉक्टर से बात करने के लिए राउज एवेन्यू कोर्ट में याचिका दाखिल की है। याचिका में कहा गया है कि केजरीवाल पुराने डॉक्टर से हफ्ते में तीन दिन वर्चुअली बात करने की इजाजत चाहते हैं। आपको बताएं कि अरविंद केजरीवाल शुगर के मरीज हैं और उन्होंने राउज एवेन्यू कोर्ट में अर्जी लगाई है कि उन्हें अपने रेगुलर डॉक्टर से हफ्ते में तीन दिन बातचीत करने के लिए, वर्चुअल जुड़ने के लिए मौका दिया जाए। वहीं आज ईडी ने दलील दी है कि जेल के डॉक्टर से जांच करवाई जा सकती है। दूसरी तरफ मनीष सिसोदिया की आज न्यायिक हिरासत खत्म हो रही है। आज उन्हें कोर्ट में पेश किया जाएगा। आम आदमी पार्टी के विधायक अमानतुल्लाह खान के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी करने की मांग वाली याचिका पर भी आज सुनवाई होनी है। यानी कुल मिलाकर आम आदमी पार्टी चुनाव से पहले यहां शराब घोटाले के इर्द गिर्द उनकी पूरी रणनीति घूमती हुई नजर आ रही है। अरविंद केजरीवाल अपने डॉक्टर से मिलने की मांग कर रहे हैं। अमानतुल्लाह खान के खिलाफ ईडी एक बार फिर कोर्ट पहुंची है और तीन तस्वीरें आपके सामने। इन तीन तस्वीरों में अरविंद केजरीवाल की आज न्यायिक हिरासत खत्म हो रही है और राउज एवेन्यू कोर्ट पहुंचेंगे। देखना होगा कि कोर्ट उनकी न्यायिक हिरासत को आगे बढ़ाती है। आपको बताएं कि राउज एवेन्यू कोर्ट में मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका पर भी सुनवाई चल रही है। हमारे सहयोगी अभय पराशर इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। अभय, सवाल यह है कि अरविंद केजरीवाल ने एक तरफ तीन दिन के लिए डॉक्टर से मिलने, हफ्ते में तीन दिन डॉक्टर से मिलने की अनुमति मांगी है, उस पर ईडी का पक्ष क्या है और मनीष सिसोदिया की न्यायिक हिरासत पर अदालत से आज क्या फैसला आ सकता है?
देखिए, बिल्कुल अरविंद केजरीवाल ने जिस तरीके से एक एप्लीकेशन मूव की है और उसमें यह कहा है कि उन्हें शुगर की बीमारी है और इसके चलते अरविंद केजरीवाल के वकीलों ने ये अपील की है, कोर्ट में एक अर्जी दाखिल की है जिसमें कहा गया है कि हफ्ते में तीन दिन उनके जो पुराने डॉक्टर्स हैं वो वर्चुअली जो है कॉन्टैक्ट कर सकें अरविंद केजरीवाल से, यानी कि जेल के अंदर वर्चुअली संपर्क में रह सकें और उनकी दवाइयों के बारे में बता सकें। लेकिन इस पूरे मामले के अंदर आज जब कोर्ट में सुनवाई होगी तो कोर्ट एक तरफ ईडी से जवाब मांगेगा कि क्या ऐसी जरूरत है, मेडिकल रिपोर्ट्स अब तक अरविंद केजरीवाल की किस तरीके की आई हैं। साथ ही क्योंकि अरविंद केजरीवाल पवन तिहाड़ जेल के अंदर मौजूद हैं तो तिहाड़ जेल के अंदर एक अपना अस्पताल होता है, तो यह भी हो सकता है कि तिहाड़ जेल और साथ ही ईडी से एक जवाब मांगे कि क्या जरूरत है इनके पुराने डॉक्टर्स जो हैं वो वर्चुअली कनेक्ट हो सके। इस पर सुनवाई होनी है, यह देखने वाली बात होगी क्योंकि इससे पहले हफ्ते में पांच बार अपने वकीलों से कांटेक्ट करने की, उनसे परामर्श लेने की भी याचिका लगाई थी अरविंद केजरीवाल ने, लेकिन उसे राउज एवेन्यू कोर्ट ने खारिज कर दिया था। अब देखना होगा मेडिकल टर्म्स पर कोर्ट के अंदर क्या सुनवाई होती है, तिहाड़ जेल क्या जवाब देता है अपने अस्पताल को लेकर और ईडी मेडिकल को लेकर क्या जवाब देता है। पवन।
ये तो अरविंद केजरीवाल की सेहत को लेकर हुआ अब है। दूसरा सवाल, मनीष सिसोदिया की आज न्यायिक हिरासत खत्म हो रही है, ईडी क्या दलील देगी और अरविंद केजरीवाल के अलावा मनीष सिसोदिया की जमानत अर्जी पर भी सुनवाई चल रही थी, क्या स्थिति है?
देखिए बिल्कुल मनीष सिसोदिया की आज न्यायिक हिरासत खत्म हो रही है। जब पिछली बार उन्हें कोर्ट के अंदर पेश किया गया था, जमानत याचिका की सुनवाई जो है वो भी एक तरफ चल रही है, लेकिन ईडी को, क्योंकि ईडी ने यह बात कही थी कि अब तक जितने आरोपी गिरफ्तार हुए हैं और जितनी रिकवरी हुई है, जितने दस्तावेज बरामद हुए हैं, उनसे कन्फ्रंट कराना है, मनीष सिसोदिया से काफी सारी चीजें जो हैं वो वेरीफाई करनी है, जिसमें कोर्ट ने ईडी को यह कहा था कि किसी भी एक आरोपी से जो रिकवरी हुई है, जो पूछताछ करनी है, उसमें कितना समय लगता है, इस बात की जानकारी ईडी कोर्ट के अंदर दाखिल करे। और आज सबसे पहले कि अब तक जितने आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है उनसे क्या-क्या रिकवरी हुई है, पूछताछ में क्या कुछ बताया गया है और इस पूरी प्रक्रिया में कितना समय लगता है, ये आज जवाब जो है सबसे पहले ईडी को कोर्ट के अंदर दाखिल करना है। जब मनीष सिसोदिया को पेश किया जाएगा, आज तकरीबन 12 बजे के आसपास मनीष सिसोदिया को दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया जाएगा, तो वहां पर ईडी अपना जवाब दाखिल करेगी। तो वहीं मनीष सिसोदिया के जो वकील हैं उनकी तरफ से जो जमानत याचिका है, क्योंकि उस पर भी सुनवाई लगातार चल रही है, उसमें ईडी को नोटिस दिया गया था और यह कहा गया था कि ईडी अपना जवाब दाखिल करे कि अभी तक पूछताछ में क्या कुछ आया है और आगे क्या जरूरत पड़ने वाली है। तो इन तमाम चीजों को लेकर अब देखना होगा कि मनीष सिसोदिया के वकील जो हैं वो लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि मनीष सिसोदिया को अब जमानत दे दी जाए, क्योंकि इससे पहले साल 2023 में जब उन्होंने जमानत याचिका लगाई थी तो कोर्ट ने कहा था कि अभी ट्रायल चल रहा है, ट्रायल की प्रक्रिया जल्दी हो उसके बाद आप एप्लीकेशन लगा सकते हैं। तो आज ईडी अपनी दलील रखेगी और लगातार अपोज करेगी। जिस तरीके से मनीष सिसोदिया के वकील ये चाह रहे हैं कि उनकी जमानत हो जाए, तो ईडी भी अपनी दलीलें देगी, सबूत पेश करेगी कि अब तक क्या रिकवरी हुई है और मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका क्यों जो है खारिज कर दी जाए, इसको लेकर भी अपने ग्राउंड्स रिकवरी, अपने जो अब तक 164 के बयान हुए हैं जितने चश्मदीदों के, वो तमाम चीजें जो है कोर्ट के सामने रखी जाएगी।
जी बिल्कुल, तो बहुत बहुत शुक्रिया अभय इस पूरी जानकारी के लिए आपका। यानी कुल मिलाकर आम आदमी पार्टी की तरफ से मनीष सिसोदिया जमानत लेने की कोशिश कर रहे हैं और ईडी इसका लगातार विरोध कर रही है।